इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Adilin 10 Tablet एक वासोडायलेटर और गर्भाशय को आराम देने वाला है। इसे समय से पूर्व प्रसव के इलाज में इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जब गर्भाशय सामान्य से काफ़ी पहले प्रसव के लिए सिकुड़ना शुरू कर देता है। यह पेरिफेरल वैस्कुलर रोगों के इलाज में भी असरदार है। Adilin 10 Tablet को भोजन के साथ या इसके बिना लिया जा सकता है, लेकिन इसका अधिकतम लाभ प्राप्त करने के लिए इसे एक नियत समय पर लें। इसे डॉक्टर की सलाह अनुसार लिया जाना चाहिए। Dose और कितनी बार आपको इसकी ज़रूरत है यह इस बात पर निर्भर करते हैं कि आप इसे किस लिए ले रहे हैं। आपका डॉक्टर यह तय करेगा कि आपको अपने लक्षणों में सुधार करने के लिए कितनी आवश्यकता है। इस टैबलेट को पानी के साथ सबूत निगल लें। आपको जब तक इस दवा को लेने के दिशानिर्देश मिले हों तब तक इस दवा को लें। चक्कर आना दवा का सबसे सामान्य साइड इफेक्ट है। अगर आप इनसे परेशान हैं या स्थिति गंभीर होती जा रही है तो अपने डॉक्टर को बताएं। अगर आप बैठी या लेटी हुई अवस्था से खड़े हो रहे हैं तो चक्कर आना की संभावना को कम करने के लिए धीरे धीरे उठना चाहिए या डाइविंग और ध्यान केंद्रण वाली गतिविधियों से बचना चाहिए। यदि आपको दिल से जुड़ी समस्याएं या ब्लीडिंग डिसऑर्डर है तो दवा लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं। आपके डॉक्टर को अन्य सभी दवाओं के बारे में भी जानना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इनमें से कई इस दवा को कम प्रभावी बना सकती हैं या इसके काम करने के तरीके को बदल सकती हैं। समय से पूर्व प्रसव की रोकथाम करने के लिए आपको किसी भी तरह की मेहनत या तनावपूर्ण वाली गतिविधि में भाग लेने से बचना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।